यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है? आप सभी को दिल से वेलकम करते हैं कोबलमोन सीरीज के एक और न्यू वाले एपिसोड पर। इस वाले एपिसोड में हम लोग अगेन ग्राइंड करने वाले हैं। आपने देखा था कि हम लोग एक पीसी बनाए थे। पीसी मीन्स अगर आप यहाँ पे इन्वेंट्री पे आपका पोकेमोन फुल हो गया है और आप सोच रहे हैं कि पोकेमोन एक्स्ट्रा और पकड़ें और रखें कहाँ, तो ऐसे सिचुएशन में हमें पीसी काम देता है। ओके, साथ ही साथ मैं यहाँ पर आ, पिछले कुछ दिनों से डायमंड खोजने की कोशिश कर रहा हूँ, बट मुझे मिल नहीं रहा है। आप लोग प्लीज़ मुझे बताओ क्या इस मोड में हमें डायमंड मिलता है या फिर नहीं मिलता है। वैसे आपने देखा था कि हम लोग ट्री जब लगाए, ये यहाँ पे यूनिकॉर्न वाला, सॉरी एप्रिकॉन वाला ट्री जब लगाए तो नीचे हम लोगों ने क्लीन किया था। तो मैं सोच रहा हूँ नीचे आ, कुछ आ, यहाँ पे कॉबलस्टोन वगैरह कुछ दे देते हैं, इससे थोड़ा सा अच्छा होगा। ओके, और इसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे कुछ कुछ और भी पोकेमोन को पकड़ेंगे। ओके, आ, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ जो भी जितनी सारे भी नए नए पोकेमोन हमें मिल रहे हैं ना, सबको गैस पकड़ेंगे, ठीक है, तब जाके हमें मस्त टाइप से मज़ा आने वाला है। तो अभी मुझे एक डियर वाला सबसे पहले एक पोकेमॉन मिला। आ, देखते हैं इससे फाइट करके क्या होता है। आ, बट यहाँ पे जब मैं अपना ये सांड बोल सकते हैं 25 लेवल वाला है, इससे फाइट करवाया तो बेचारी मर गई डियर। कोई बात नहीं, हमें अगेन और एक्स्ट्रा भी एक्सपी मिल चुका है। इसके साथ ही आ, कुछ कुछ भाई लोग जो वो बोल रहे थे वो बुफालो है शायद से, है ना, तो ये है डबल। ओके, इस डबल से हम लोग फाइट करके देख लेते हैं, क्योंकि मेरे पास जो है ना वो शायद से कम लेवल वाला है, 36 लेवल का वाला तो नहीं है जितना मुझे पता है, कम लेवल 25 शायद से लेवल वाला है। देख लेते हैं इससे फाइट करके मैं भी शायद से अगर सक जाए तो। आ, तो यहाँ पे आ, मुझे लगता है हमें भागना चाहिए, क्योंकि मेरा पहला वाला जो पोकेमॉन है वो लगभग मरने वाला है। देख लेते हैं चार मेलन को क्या होता है ये भैया साहब। आ, यहाँ पे ये भी नहीं हो रहा है, देख लेते हैं, मुझे लगता है पकड़ तो लेंगे, इतनी सारा पोकेमॉन है मेरे पास। वो एंटमैन वाला टाइप से भी तितली वाला कुछ तो है, वो भी पोकेमॉन है। मैं क्या करूँगा, सभी पोकेमॉन को फाइट करवाऊँगा, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा तो डैमेज देंगे ही। ओके, और जब लास्ट में हेल्थ बचे रहेगा ना तब हम लोग केज करेंगे। आ, कोई बात नहीं, जब पोकेमॉन मर जाएंगे तो उससे हम लोग फिर से रिचार्ज कर लेंगे, मतलब फिर से यहाँ पे हेल्थ ज़्यादा जनरेट कर देंगे वहाँ पे पीसी के सामने जाके। बट मैं सोच रहा हूँ इसे पकड़ लूँ। तो ये हम लोगों का पहला एक हम लोगों ने पकड़ लिया मस्त टाइप से। ओके, इसके बाद यहाँ पे मुझे एक और यहाँ ये लायन था, पता नहीं टॉरस नाम था, 41 लेवल, जो कि 41 लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई होता है गाइस। ओके, मैं फाइट लेने की कोशिश किया बट मैं एक दो बार फाइट में मैं समझ गया कि भाई हम लोग मरने वाले हैं। ओके, इसके साथ ही मस्त डियर डियर था या जो भी बोल सकते हैं, बट क्यूट लग रही थी। इस पोकेमोन का नाम था P O N Y T A, क्या प्रोनाउंस करेंगे प्लीज़ मुझे बताना। ओके, पौनीता या इस टाइप का कुछ तो नाम है। ओके, तो ये भैया जी से हम लोग फाइट किए और उसके बाद जो है वो जीत गए। यहाँ पे जब मैं ये कलेक्ट किया, पोकेमोन को कैच किया, तो मुझे पता चला कि मैं अपने इन्वेंट्री पर सिर्फ और सिर्फ छः पोकेमोन ही पकड़ सकता हूँ। ओके, अब बोलोगे भाई कि अगर मैंने ये छः पोकेमोन पकड़ लिया, इसके अलावा अगर मैं सातवां पकड़ने जाऊंगा तो क्या होगा? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि आप मेहनत करके पकड़ोगे और उसकी बाद पता चलेगा कि भाई यहाँ पे आपका पोकेमोन कैच हो ही नहीं रहा है। नहीं गाइज, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब आप एक्स्ट्रा सातवां जब पकड़ने जाओगे तो अगर आप पीसी बनाए हो, ध्यान रहे मैं अगेन बोल रहा हूँ, अगर आप पीसी ऑलरेडी बना के रखे हुए हो तो वो ऑटोमेटिकली आपके पीसी पर ट्रांसफ़र हो जाएगा, जो कि मुझे लगा ये एक अच्छा फीचर्स है इस कॉबलमॉन सीरीज का। अगर आपको एक्स्ट्रा पोकेमॉन पकड़ने का मन हो रहा है और लग रहा है कि भाई मेरे पास तो छः इन्वेंट्री पर ऑलरेडी है, मेरे पास छः पोकेमॉन है, तो अब करूँ तो करूँ क्या, तो ऐसा केस में आप कुछ नहीं, एक्स्ट्रा पकड़ते जाओ पकड़ते जाओ, और यहाँ पर जो पीसी पे स्लॉट है ना, बहुत सारा स्लॉट है, वो ऑटोमेटिकली गैस ट्रांसफ़र हो जाएगा, जो कि मुझे लगता है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ओके, तो हम लोगों का ऐसे ही यहाँ पे चल रहा है। एक और यहाँ पे मुझे मिला, इसका ये बी का ही कुछ अपग्रेडेड वर्जन था, क्योंकि ये बी देख के ही लग रहा था, तो मैं सोचा बी से फाइट ले रहे हैं तो मैं चिड़िया एक अच्छा लेवल वाला मेरे पास चिड़िया था, थर्टी सिक्स लेवल वाला, चलो इससे फाइट करवा के देख लेते हैं। आ, तो ये जो चिड़िया है वो एक ही बार में मार दिया। आ, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं थोड़ा सा लो लेवल वगैरह का डैमेज देते तो शायद से मुझे लगता है अच्छी बात होती। कोई बात नहीं गाइस, हमें और भी यहाँ पे पोकेमॉन मिलने वाले हैं, अभी तो बहुत सारे पोकेमॉन हैं। बाय द वे आप लोग क्या मुझे ये एक चीज़ बता सकते हो कि टोटल पोकेमॉन कितने सारे हैं? हज़ार, दो हज़ार, सौ, पाँच सौ, कितने सारे हैं? प्लीज़ मुझे बताना। ओके, अगर ऐसा हुआ तो हम लोग कोशिश करेंगे कम से कम थर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट पकड़ने का। ओके, तो यहाँ पे जब मैं जस्ट आगे जा रहा था, यहाँ पे ब्यूनरी, ऐसा कुछ तो नाम था, B U N E A R Y. Okay, ये शायद कैक्टस रिलेटेड वाला पोकेमॉन था। तो ये 27 लेवल का था, तो मैं सोचा ऑब्वियसली भाई इससे पकड़ेंगे क्योंकि ये क-, 27 लेवल अच्छा लेवल है, 25 लेवल से ज़्यादा जो हैं वो थोड़े अच्छे लेवल वाले होते हैं, तो आपको ज़रूर पकड़ना चाहिए। तो यहाँ पे मैं इससे फ़ाइट किया और लकीली ये जो इसका हेल्थ था वो यहाँ पे कम हुआ, तो हम लोग सोचे कि चलो यहाँ पे इसे पकड़ लेते हैं, क्योंकि अगर आप 20% या 15% से ज़्यादा रहता है और अब अगर आप पकड़ने की कोशिश करते हो तो आप उसे पकड़ नहीं सकते हो। अ, कम से कम मेरे हिसाब से लगता है कम से कम 12, 13, 14 के आसपास शायद से रहता है, तो ऐसे में आप पकड़ सकते हो। मिनिमम मुझे नहीं आइडिया है, बट, अ, मैं जो पकड़ा हूँ वो शायद से 14% या 15, बट बाकी जितने भी हैं ना वो बिलो 15 ही हैं। लाइक, अ, 14% हेल्थ रहता है, 12%, 10%, वैसे में मैं पकड़ा हूँ। बाकी अभी के लिए मैं पोकेमॉन ढूंढने धीरे-धीरे आगे जा रहा हूँ ताकि मुझे कुछ मिले। ओके, तो जैसे ही मैं जस्ट थोड़ा सा और आगे गया, लकीली देखो यहाँ पे मुझे एक और न्यू पोकेमॉन मिला, इसका नाम था fortress. Okay, I don't know ये यहाँ पे बंदूक जैसे दिख रहा है चारों तरफ से, कहीं से भी गन चला सकता है, कुछ ऐसा दिख रहा है। आ, ये वैसे किस जगह पे मिलता है मुझे नहीं पता, बट मैं जस्ट अलग बायोम जस्ट टच करने ही वाला था, मतलब अलग बायोम पहुँच ही गया हूँ। तो मैं सोचा चलो 31 लेवल का है भाई, इसे तो पकड़ना बनता है। तो हम लोगों के पास बड़ा वाला जो आ, पैरट था, पैरट टाइप का कुछ तो पोकेमॉन था, प्लीज़ भावनाओं को समझ जाना यार। तो उससे हम लोग यहाँ पर पकड़ने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे मैं फाइट वगैरह लिया, आ, मेरा लगभग सारा पोकेमॉन मर गया। लास्ट में एक यहाँ पे पथरीला वाला जो नहीं लुढ़क लुढ़क के चलता है वो पोकेमॉन बचा, और उसके साथ जस्ट फाइट तो नहीं किया, लेकिन तब तक इसका हेल्थ, अ, वही 12-13% बचा हुआ था। तो मैं पोकेबॉल जो है वो फेंक के इससे कैच कर लिया। तो मुझे लगता है गाइस 4 पोकेमॉन हर एक दिन पकड़ना आ, मेरे हिसाब से इनफ है। ओके, और इसके बाद देखते हैं यहाँ पे हम लोग जस्ट थोड़ा सा आगे तो आ गए थे, बट यार मैं ना बीच बीच में आ, लोकेशन दे दे के रखा था, क्योंकि आ, मुझे पता है मैं अगर अपने बेस से थोड़ा सा भी दूर चला जाता हूँ, I don't know ये बाकी बंदों के साथ भी होता है कि क्या, प्लीज़ मुझे बताना, मैं अपना बेस का लोकेशन भूल जाता हूँ। I don't know, पता नहीं भाई कैसे से मैं यहाँ पे आता भी हूँ तो मुझे लगता है भाई नहीं ये कुछ अलग लोकेशन है। I don't know भाई, मैं रिमेंबर वो कर ही नहीं पाता हूँ भाई कौन सा लोकेशन, मतलब किस साइड से मैं होके आया था। इसके बाद जब हम लोग रिटर्न आ रहे थे तो मुझे एक पानी के अंदर पोकेमॉन मिला। वैसे पानी के अंदर मुझे लगता है काफ़ी ढेर सारा पोकेमॉन मिल सकते हैं, बट अभी तक हम लोग चेक नहीं किए हैं तो इसलिए मुझे नहीं पता। एक यहाँ पे गोल्डक, तो ये जो है एक यहाँ पे कैसे बोल सकते हैं कि अंदर वही तैरने वाला, ओके आप उस टाइप का सोच लो, तो उस आ, अंदर में हमें मिला है पानी के अंदर। बट देखते हैं यहाँ पे इससे कभी ना कभी पानी वाला, मुझे लगता है ना पानी वाला जो बड़ा सा एक डायनासोर टाइप का मैंने आपको दिखाया था ना फर्स्ट एपिसोड में शायद से, है ना, तो उस टाइप का शायद से मुझे लगता है एक बार पकड़ेंगे तो पानी वर्सेस पानी का फाइट करवाएंगे ना, तभी शायद से हम लोग जीत सकते हैं, वरना नहीं जीत सकते। ओके, अब यहाँ पे अगर मैं आ, आ, पीसी पे जाके दिखाऊं तो जितनी सारे भी हम लोगों ने पोकेमोन पकड़ा है ना, वो सभी के सभी इस पीसी के अंदर है। एक और चीज़ मैं जस्ट आपको कंफर्म कर देना चाहता हूँ, अगर आप पीसी के सामने सॉरी अंदर रखते हो तो ये जस्ट यहाँ पे आप स्टोर कर सकते हो। आ, मुझे शायद से ऐसा लगता है कि इसके अंदर वो ऑटो रिचार्ज नहीं होते हैं। ऑटो रिचार्ज आप एक तो सोलर में रख के रिचार्ज इन्हें कर सकते हो, फुल हेल्थ कर सकते हो पोकेमॉन को, या फिर आपके इन्वेंट्री पर रहेगा तो शायद से होता है। आ, मुझे नहीं पता, अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ मुझे बताना, या फिर हो सकता है कि पीसी के अंदर थोड़ा सा धीरे धीरे होता होगा, आ, ये चीज़ प्लीज़ मुझे करेक्ट कर देना। ओके, शायद से होता होगा, तो आ, मुझे ऐसे देखने को नहीं मिला इसलिए जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। तो पीसी के अंदर आप जितनी सारे भी एक्स्ट्रा आप पोकेमॉन पकड़ते हो तो वो सारे के सारे ऑटोमेटिकली आपके पीसी के अंदर जो है वो, ये एक स्टोर रूम है पोकेमॉन का, इसके अंदर वो सारे के सारे चले जाते हैं। ओके, इसके साथ ही मुझे यहाँ पे एक मस्त वाला बटरफ्लाई पोकेमॉन मिला। मैं इससे फाइट करने की कोशिश किया बट अनफॉर्चुनेटली वही यहाँ पे शायद से मैं ज़्यादा डैमेज दे दिया या फिर जो भी आप बोलो, आ, वो यहाँ पे मर गया। ओके, सो यहाँ पे एक और मुझे क्यूट सा डियर मिला है, इसका नाम है डियरलिंग। तो इस भाई साहब से हम लोग यहाँ पे फाइट करने की कोशिश की, मुझे लगा थोड़ा सा क्यूट लग रहा था तो, तो मैं सोचा चलो इसे भी पकड़ लेते हैं। ओके, बट अनफॉर्चुनेटली वही आ, क्या हुआ कि ज़्यादा डैमेज के चलते वो भैया भी यहाँ पे मर गए। ओके, एक और हमें पोकेमॉन मिला था, इसका नाम है साइडक। ओके, साइडक नाम का एक था, तेईस लेवल का था। मुझे जस्ट डर था कि वन शॉट ये बंदा, मतलब ये जो पोकेमॉन है ये किल हो सकता है, और वही हुआ। ये जैसे मैं आ, किससे तितली था या किससे तो फाइट करवाया शायद से, ये चेरम यहाँ पे चारिजार्ड वाला जो आ, छोटा रूप है ना, इसी से शायद से मैंने फाइट करवाया था। ओके, तो ये भाई साहब एक ही शॉट में मर गए, तो मुझे लगा था भाई हो जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ओके, वैसे ये जो हम लोगों का एप्रिकॉन वाला ट्री है, हमें सीड्स मिला है, तो अभी ट्री कम से कम छः सात ट्री मैंने लगा दिया है सीड्स। ओके, ये जब उगेंगे तो हम लोग ढेर सारा उसके बाद बॉल बनाएंगे। आ, फिर, आ, फिर मैं सोच रहा हूँ एक छोटा सा घर, घर बनाते हैं, देख लेते हैं। ओके, घर या फिर मैं सोच रहा हूँ एक वो बना लेंगे। आ, इस ये जो हाँ, यहाँ पे ट्री है इसके लिए जस्ट स्लेब, मस्त टाइप से स्लेब बनाएंगे जो देखने में भी थोड़ा सा सुंदर लगे। और एक मुझे लग रहा है मैं एक टावर मन मन में बनाने का सोच रहा हूँ, क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा डर लगता है कि मैं ये सब सामान छोड़ के कहीं पोकेमोन को पकड़ने जा जाता हूँ। और मुझे बस आ, ऐसा लग रहा है कि मैं शायद से ये सारा चीज़, मेरा ये जो होम है, ये शायद से मैं भूल सकता हूँ जहाँ तक मुझे लगता है। बट कोई बात नहीं, देखते हैं आ, आगे अगले एपिसोड में हम लोग और कुछ ग्राइंड करेंगे। बाकी आप लोग कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर बताओ। तो यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे डियरलिंग पकड़ा और साथ ही साथ एक यहाँ पे गन टाइप से वाला एक आदमी था, पता नहीं, मत सॉरी पोकेमोन था, उससे पकड़े। फिर केक्टस टाइप का एक था और पंछी रिलेटेड बहुत सारे पोकेमोन हैं, पता नहीं मैं नाम वगैरह प्लीज़ यार, नाम बहुत खतरनाक खतरनाक नाम रहते हैं। बस ये पीछे देख लो, मेरे सेना है, यही सबको मैंने पकड़ा है और धीरे धीरे हम लोग लेवल अप हो रहे हैं। ओके, अब गाइस देखो, अच्छा अच्छा अगर हम लोगों के पास मान लो फिफ्टी लेवल का भी पोकेमोन वगैरह मिल जाएगा ना, तो फिर हम लोग ढेर सारा और मस्त तरीके से ग्राइंड कर सकते हैं। बट वही थोड़ा सा समय लगेगा। एक ही साथ देखो मुझे मिल तो रहे हैं पोकेमोन, लेकिन कुछ ऐसे कुछ हाई लेवल की ज़्यादा मिल जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली भाई हम लोग मर जाएंगे। तो मुझे लगता है कि अगर हम लोग फाइट भी लेते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, फिर वो ऑटो रिकवर हो जाते हैं वो पोकेमोन। तो उससे अच्छा है कि धीरे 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 कर करके गैस हम लोग लेवल अप होंगे। बाकी होपफुली आशा करते हैं गैस आपको ये कोबलमोन का सीरीज अच्छा लग रहा होगा। अगर लग रहा है तो प्लीज़ गाइस आप लोग कमेंट करके शेयर भी कर दो ताकि बाकी सारे भाइयों को भी पता चल सके। एक और चीज़ जस्ट कंफर्म कर देना चाहता हूँ, ये जो पोकेमोन है मतलब कोबलमोन, ये आप अपने मोबाइल पर खेल सकते हो। मैं सबसे पहले आपको बताया हूँ कैसे आप मोबाइल पर खेल सकते हो, और इसके बाद जस्ट मैं ये वीडियो रिकॉर्डिंग के पर्पस पर मैं पीसी पे खेल रहा हूँ। ओके, तो या चलो गाइस अभी के लिए good bye and love you all.